प्यारे विद्यार्थियों आज दी क्लास दे विच तोड़ा बहुत-बहुत स्वागत है आज जसी बारवी जमात दिशा अर्थशाष्टर तेसा डजड़ा आज दा टॉपिक है वोदा नाम है काट मांग अते वद मांग दी समस्या तो तो अड़ी जानकारी वस्ते में तो उन्हों दासते हैं बेटा की यह हैगा पार्ट टू ते पार्ट वन जड़ा वदी वीडियो आज उसारे ही विद्यार थी उन्हों देख लाए न क्योंकि ओधेगे जसी गाल किती सी काट मांग दी काट मांग ना समन्हों जिन्हें में सब टॉपिक है उदे आप आप विचार चर्चा किती सी काट मांग दे की कारना काट मांग दे की पर भाव है डिफलेशनरी जड़ा गैब की यह जनू आप सफीतिक अंतराल केने हैं तो उदा की अर्थ है तो इस हार यह जानते आप विचार चर्चा बहुत डेटेल ना किती सी ऐस वीडियो तो विच्चा आप गाल सिर्फ ते सिर्फ वाद मांग दी करांगे तो आप चर्चा करांगे की वाद मांग है की है उस्तो बाद असी ये गाल करांगे कि वाद मांग दे केड़े कारण है वाद मांग दे परभाव की है फिर वाद मांग दे पूरी आपां डाइगराम दे थूरू उदी व्याख्या करांगे ते समझन दी कोशिश करांगे कि वाद मांग के में जडिया पैदा हुं दिये तो इस सारी हैं गलना जड़ी हैं इस वीडियो दे विच्छा पसांजियां करांगे इस तोल आप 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 आएं भी देखांगे कि काट मांग ते वद मांग दे विच्छ की अंतर सफीतिक ते अव सफीतिक जड़ा अंतराल है ओक ही है क्योंकि यह बहुत चड़ अर्चर्चा कर दे हैं तो सबतों पहला अपां गल कर दे हैं वद मांग तों की पाव है यह अर्थ की है विटा जिस तरह तुसी देख रहे हो कि वद मांग दा अर्थ है अर्थ विवस्था विच ओ अवस्था जिस विच वर्तमान कुल मांग पूर्ण रुजगार ते हून वाले कुल मंग दे पदरतों वद्धोवे बहुत ही कलियर है यहाँ आपा दुझे शब्दांचे बेटा यह भी कह सके देंगी वद्ध मंग तो पाव है पूरन रुजगार दे पदरते कुल मंग कुल पूर्थी तों वद्ध है वाले करो कि मांग जडिया वाले कुल मंग दे पूर्थी काट वे तो यही गाल याद रखंदी में लोड़ा यह बहुत ही सबस्ता अनू क्लियर हो गया कि वाले कुल मंग दा अर्थ की है तो प्यारे वद्ध होन आपा वाद मंग दा जड़ा व्याख्या वो चित्तर राई करन दी कोशिश करांगे तानूसम जान दी कोशिश करांगे इस डायग्राम राई कि केमें जडिया वाद मंग दी स्थिती अर्थ वस्ता वेच केमें क्रेट उन दीया जबेकि तुसी वैसे पहला आप पिछले वीडियो चे पढ़ चुके हैं कि जड़े प्राणे अर्थ शास्त्री सी वो ते मांदे नी सी वो केंदे सी कुल मांग दे कुल पूर्ती हमेशा ही जड़े या वो ब्राबर हुम देया पर जड़े केंज जड़ा अधुनिक अर्थ शास्त्री सी वो उना दे विचार सी कि कई स्थितियां हो जियां आजनी हैं कि काट मांग भी हो सगदी दे वाद मांग भी हो सगदी अर्थ वस्ता चे स्थितियां आजनी है प्राणे समेच जिमें युद्ध युद्ध वे चे तो आपा होन व्याख्या करांगे की वद मांग दे की कारण दे की परभाव है के में जड़ी है अर्धवस्ता देविच मांग वद दी है तो एस डाइगराम देविच तुसी देख सकते हो बेटा सब तो पहला जड़ा OX है X-axis ते जड़ा तुसी देखो उतर पादन आमधन ते रुजगार उन्न दर्शाया गया है Y-axis ते कुल मांग अते कुल पूर्ती दी स्थितिन जड़ाया उन दर्शाया गया है होण एथे तुसी देखो पंताली डिगरी दे एंगल ते जड़ी पूर्ती दी लाइन जा रही है aggregate supply AS ते जड़ी ADF ये जड़ी मांग लाइन है मांग वकर है ये आपस देविच बेटा काट रही है EF ते चेक करो तो EF ते जड़ाया पूर्ण रुजगार्दी स्थिति है F दा मतलब full employment E point वो आज थे full employment है इसलिए EF दा पना देता है ये थे पूर्ण रुजगार्दी स्थिति है ये दा मतलब अभी सारे ही साधन जड़ेया कामते लग्यों ये जिन्ना उतुपादन हो रहाया वस्तों दे समामा दा उस सारा जड़ाया बजार्च वेक रहाया किसे किसम दा कोई स्टॉक पैदा नहीं हो रहाया तो जिन्ना भी उतुपादन किता जा रहाया उस सारा वेक रहाया सारे ही साधन जड़ेया वो सारे ही पादन दे साधन रुजगार ते लग्यों इने अनम्प्लाइमेंट नहीं है कि पूरन रुजगार दी स्थिती है देखो केड़े पॉइंट ते? EF पॉइंट ते जित थे ADF ते AS जड़े आपसच काट रहे है तो यह अपना पूरन रुजगार दा सुन्तुलन बिंदू हैगा उस तो बाद मालो कि अर्दवस्ता देवेच अचानक जड़ी मांग दा पद्दर वद जन्द है पूरन रुजगार पद्दर ते तो थोड़ा जड़ी मांग के मांग वकर उपर चले जन्दी है ADO हो जन्दी है तो ADO जड़ी वकर चोशी देखो उपर किसकी है ते एस स्थिती दे वेच शिरफ मांगी वदी है पूर्ती नहीं वदी होण देखो किन्नी मांग वदी है पहला जड़ी मांग सते पूर्ती किन्नी सी इनू चेक करो जिनों पूरण रुजगार दे संतुलन दिस्थिती सी न उदो बेटा कुल मांग ते कुल पूर्ती किननी सी EF के UF ये कुल मांग सी ता पूर्ती भी इननी सी EF के UF जिननी कुल मांग सी उननी पूर्ती सी पूरण रुजगार सी कोई बंदा वेला नी सी साब कामते लगे सी, जिन्ना उत पादनूर है सी सारा वेक रहा सी तो अचानक जीड़ी मांगवकर है खिसक के उपर चेलेगी E-D-O तो तुसी उन्हें देख सके देओ दा मतलब आपनी मांगदे वेच किन्ना वादा होया उन्हें आपचेक कर दें E-O-Q-O-F E-O-Q-O-F तुसी देख सकते हो ते लिखे आपा वाद्दू मांग चितर चे देखो इन्हें मांगदे रिया हो वाद गई है उन्हें वदी के में है तुसी चेक करो E-O-Q-O-F E-O-Q-O-F दे विच्चों आपा E-F त-Q-O-F कटा दिये ता वो अपनी की आजन्दी बेटा वाद्दू मांग तो तुसी हम देख सकते हो जड़ा E-O E-O पॉइंट है वो पूरण रजगार तो वाद दी स्थिती वाला पॉइंट है ते E-F जड़ा पॉइंट सी पूरण रजगार वाला पॉइंट सी तुसी देखी लिया डायगराम देवेच कलीर है होन एक चीज आपा देखिए के मांग बदन दे नाल हून मांगते वाद की की मांग बदन दे नाल आपा पूरती नू वदा सकदे है नहीं आपा पूरती नू नहीं वदा सकदे क्योकि आपा ये गाल मांग के चल लेए कि जड़ी सारे ही जिन्ने में उत्तपादन दे सादना वनाननों काम मिल आ है कोई किसे किसम दी कोई बेरुजगारी निया पूरुजगार दिसती है यदि आपा मांग के चल लेए पूर्थी नहीं बदाई जा सकते। पूर्थी नहीं बदाई जा सकते। पूर्थी नहीं बदाई जानेगें। जिनने वी उत्पादक है वी कीमता नू बदाई जानेगे। क्योंकि उत्पादन वी जड़ाया वो स्थेरा। उत्पादन स्थेरा आप मानके चलना की जड़ा उत्पादना वो स्थेरा आपनो नहीं बदाई सकते। तो इस करके जिनने कीमता वो बदाउनियां पेंदें। इत्थे इस करके आप आएगाल होन नोट कर दें। कि बेटे वद मांग दी स्थिती देवेच्चा आप पूर्थी नू नहीं बदा सकते। उत्पादन नहीं बदा सकते। आप माननके चलने की सारे ही लोग का नुरुजगार मिले आया किसे किसंदी भीरुजगार ही नहीं है। क्योंकि जिए पूर्थी विदा आपनो बंदे होर लोने पेंगे उत्पादन होर करना पूगा। तो आप माननके चलने की हो इनी सकता। थीक है। तो फेर एंड ते एस स्थिती देवेच वद मांग दी स्थिती च तुसी बेटा एक आल याद रख्यो कि आप वद तवज़े होन कीमता ही जड़ियां बास सगदियां उत्तपादक जड़ियां कीमता नूँ बदाएगा बाकी चीज़ें जड़ियां सारें स्थिर रहन गया होन आपाँ देख दे हैं कि वद मांग दे की कारणा बीज़े ए मांग वदी यह क्यों वदी यहां सब्सक्राइब देख देए कि उप्पोग पर विर्थी लोग का निजीरी वाद जे उप्पोग ते खर्च लोग वाद कर लाग पैन यह जो अपां हो सगदा कि इस तरह चानक इस तरह दिस्थेती अंदी कि लोग चड़ी अपनी आमदन दा मैक्सिमम हिस्सा जड़ाया उची जानों कि फिरद्धन ते जड़ा खर्च कर देया ते ताम सब्सक्राइब बाद मांग दी समस्या पैदा ओएगा उस्तो बाद है बदे इरे सरकारी खर्च उन सरकारा में कई वरी बहुत जड़ा खर्च कर देनानी जिस्तरा कई वरी ते आप पिछे चैप्टर्च काट मांगच देखाया वही सरकारां, खर्ची नहीं कर दियां किसे चीज़ते, तब ँल्टो सकता, सरकारां बहुत ज़या खर्च कर रही है, सड़का थे सरकार खर्च कर रही है, फोल बना रही है, हस्पताल, उदियोग, कारखनने, स्कूल ये सारियां चीज़ांदा जे कर बड़ी ते जीनल निर्मान हो रहा ता उदे नाल वद तो वद बन देयानू रुजगार मिलेगा क्योंकि जदो सडकां बननेगे अपुल बनननेगे, हस्पताल बनननेगे उद्योग बनननेगे ते वद तो वद लोग कानू कम मिलेगा जदो लोग कानू रुजगार मिलेगा, कम मिलेगा उननादी हाथच पैसे ओनगे ता उवद तो वद खर्च करनगे तो इस तरहां सरकारी खर्च करनदे नाल लोग काने अथाच पैसा ओनदाया ते लोक जड़ेया, उन्हादी जड़ी उप्पोकरन दी शक्तियों वद्धिया, लोकी वद्ध तो वद्ध खर्च कर देदे, इस करके मांग जड़ीया, वजन दिया, उस्तो बाद अगे देख देएं बिटे, बदेरें रहात, पिशली वरी आप पड़ेया सी काटन रहात, ह मतलब कैंद है कि आप जिड़ा समान है, वबार ले कंट्रीज नुँ पे जी जारे है, आपने देश ते विच जड़ा समान दा अपा उत्वादन क कीताया, वखःग वस्तु असे आमाँत उत्वादन कीताया, ओ मैक्सिमाम सिती बार ले मुलका नुँ पे जी जारेहा, ते मैक्सिमम मंग वदूगी लोग की कहने गेवी सान उचीज़न चाही दी है ति आपने जड़ा नर्यात करी जा रहे हैं बार ले कंट्रीज नू समान पे जी जा रहे हैं तो एस तरह जड़िया फिर वदू मंग दी समस्या पैदा हो जेगी उस तो बाद अगला पॉइंट आजन्दा है कट आयाद ठीक है कट आयाद दा मदलवी पहलना कई वरी आपने देश चो उनिया वस्तुआं से मामादा उत्पादन जड़ा इनना नहीं उन्दा देसा नू आयाद करोणा पेंदा बार ले कंट्रीज चो पर कई वरी आज सी बारों समान नहीं मगाँदे बारों समान नहीं मगाँदे याद कट नल साड़ देश देविच पर आज़ नन्वी जड़िया मंग बहुत ज़्यादा वाज जेगी तो बाद उन्माँव दी समस्य क्रेट हो जेगी इसतो बाद आजन्दा पिटा पॉइंट करां दीयां कट दरां उन कहीवरी सर्कार की करदीया कि टैक्स बैसे आद भी Pass कार जड़िनी टैक्स सर्कार भह जादा लांदीया अमीरांते भी लांदीया ग्रीब बाहते भी जड़ियां मतलब लोकादी आमधनवज्जनदी लोकादी खरीध शक्ती चड़ी जड़ी है है वो वज्जनदी है लोको वद चीज्जां दी मांग कर देया वो पहला नलो जड़े वद वस्थुनों खरीध देया तो एजड़ा अपपा हunuz जड़ा कीतता वुद सब टॉपिक वो वाद्धू मांगे दे कारण और आपां बेटा करांगे कि वाद्ध मांगे दे प्रवाम नतीज्जे ते परणाम की है तो एदे चापां देख दे हैं कि सब तो पहला जड़ा पॉइंट है कुछ पॉइंट थे लिखे कुछ तो लावावी मैं तनू दास दे सफीतिक अंतर जमें तुसी डाइगराम भी पिछे देखी है कि पूरर जगार दी स्थिती चन्नी मांगते पूर्ती हुन दी है उस तो वद जड़ी मांग जड़ी उस तो वद हो जबे ऑव वद मांग दे करके जड़ा सफीतिक अंतर प्यादा हो ज़न दा है पिछे आपा पॉस्तो बाद तुसी देख सकते हैं अगला पॉइंट है स्थेर उत्पादन प्रंतु लागर ते कीमत वेच वादा जिवेकि आपा पहला ही इस पॉइंट ते चर्चा कर चुके हैं कि जिदो मांगवाज जन्दी है स्थेतिक अंतर जड़ाया वो पैदा हो जन्दा है वो जे करके एस स्थेति की हुँ दा बिड़ा कि जड़ा अती पूरन रोजगार संतुलन पाया है अंतर पूरर रोजगार तो वाद दी स्थेति जड़ी पाई जन्दी है ते वो जड़ा ज़ की हुँ दा है फिर आपां क्योंकि उत्पादन दे साधन आपां माने के चल दे स पाउन होर रोजगार देवसर पैदा नहीं कार सकते तो उत्पादन स्थेति हैं कीमता लागता ओ जड़ीयां वाजण दी है इस तो बात अगला पॉइंट है लाभ वला वन लाभ देविट यह अभी शुरूत हो जड़ा पेंदा लाभ वद्धा है क्योंकि उन्हों मजबूरन कीमता वद़ो नहीं है आपेंदी है उत्पादन दे साधन वद्ध लानी सकता है ता ओ कीमता जो वद्धियां थे उन्हू लाभ हुंद शुडूच पर बात वेचो तो लाभ दा उन्नी मातरा नहीं हुनदा जिनना हो क्योंकि जड़ा लावदे वेच्च वादे तो परवावे तो उके जड़ा उत्तपादे का जड़ा इन्वेश कार है वो वद्त वद्त न्वेश कर देया उन्हानु पादा अवी जड़ी मांग बहुत ज़्यादा आया थे उन्हों पूरा करन वस्ते वो होर इन्वेस्ट कर देया जिदें तीजेचों अर्द वस्ता देखे ते वी निखंदा की न्वेश जड़ा लो उन्हान शुरू कर दें दे न्वेश वद्त है फिर को होर भी पॉइंट है जड़ा थे नहीं लेखिया जिस तरहां व्याज दियें दरहां ते वी प्रवा पेंदा क्योंकि न्व देश जड़ा वद्धाया ते न्वेश जड़ों वद्धेगा ते पुंजीरी मांग भी वद्धी कि लोग की जड़ी डिमांड करने इसानों कितना कि तो पैसे मिलन ते सी काम शुरू करिए क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा मतलब काम साड़ा चाल जूगा ता ओधे क कि उन्दा है कि जड़ी व्याज दियां दरामी वज्जन दियां क्योंकि जड़े उधार देन वाले नौन पता हुंदा है इस वक्त पुंजीरी मांग बजार च बहुत ज़्यादा तो यह जड़े पॉइंट आप बेटा देख लेया कि एदा परणाम की है एक दो तिन ते दो पॉइंट में तो नहों होर दास्ते है ए चार पंच पॉइंट है एक कोश्चन में देच आ सकता है कि वद्धू मांग दे की प्रणाम नतीजे ने तो देच तुसी आ सारे पॉइंट चे तुसी पॉइंट च नहीं भी लिखना तुसी वैसे सिद्धा सिद्धा भी तो ये भी बहुत इंपॉइंट कोश्चन है चार नंबर या छे नंबर दा कोश्चन तोनों आ सकता तो शब तो पहला अंतर ते बेटा आप ये देखांगे कि मीरिंग दा दोठांच की अंतर तो पहला देखांगे की καट मांग किया वाद मांग किया तो उदेशा नापचे करीय की जड़ी काट मांग है वो किया तानु पिज में पहला ही बेटापां समझाया हो नहीं की काट मांग किया की अर्ध वस्ता वेक्च जेकर कुल मांग पूरन रुजगार दे पदरतों काट ता उन्हों की केंदे काट मंग, ते जे कार अर्ध वस्ता देवे जड़ी कुल मंग है, पूरन रुजगा अर्धे पदरतों वाद्ध होवे, ता उन्हों वाद्ध मंग आख देहन, जवे कि आपा लास्ट टाइम पिछे हुने थोड़ी देर पड़े आज़ना आपा, कि चित मंग करके जड़ी है, अव सफीतिक अंत्राल जड़ाया, वो पैदा हुना, अव सफीतिक अंत्राल मतलब की कीमता जड़ी है, काट जन्दी है, जवे बिटा तो नो पता ही कि जदू मंग काट जन्दी है, ते उत पादन भी काट जन्दा है, रुजगार भी काट जन्दा, कीमता जड़ियां automatically काड़ जन्दियां, उत्रपाद कानों कीमता कटोणियां ही पेंदियां, क्योंकि मांगी नहीं कि बिजार दे विच, ते जेकर उन वद मांग दी स्थिति चाजियें, तब वद मांग चे क्यों दा है, कि केडा न्तराल दा सफीतिक न्तराल, सफीतिक न्तर मतलब कीमता जड़ियां वद जन्दियां, क्योंकि आप इदे चे जान्दे है कि उत्रपादन में पूरा जगार दी, जड़ियां, सब बंदे जड़े कामते लगए यहने, अति पूरान जगार दी स्थिति, उत्रपादन ज़ियां कोई वदा नहीं बादन नहीं किता जा सक तो यह अपना जड़ा दूसरा पॉइंट है, तीसरा पॉइंट अपा देखते हैं, कि जड़ी काट मांग है, वो स्थिती दे वेचे पूरण रुजगार जड़ा वो पैदा है, वो वाली स्थिती पैदा हुंदी है, कि मैं, क्योंकि जदों ते सन्तोलन वाली स्थेति हुन धी है वो दो पूरण kindly रजगार उना, जिदों मांग कटशन धी है ता पूरण रुजगार, मतलब पूरण रिजगार दा मतलब पूरण तो काट वो स्थेति पह अच्छी कीम दे है और इच्छोक बीhur जगार जेवे कि आपा कित्ता ही है कि उत्तपार्ण चे भी कमिया इंदी उर्जगार चे भी कमिया जन्दी है तो उर्जगार चे जड़ी कमिया वो होई पूरण जगार धी स्थिति है मतलल लोग कामते करना चौन देया पर उननों काम नहीं मिलदा जिकरोन वद मांग भी स्थिती चादो उदो अती पूरण रुजगार दी स्थिती पैदाव जन्दी जदो वद मांगो वे क्योंकि उदो अपाँ पता है कि जड़ा पहला ही सारे फुल मतलब सारे साधन जड़े आपने रुजगार के लगें दे फुल इंप्लोयमेंट दी स्थिती हुं दिया ता वद मांग दी वेच्च आपाँ इगाल कह सकदे कि अती पूरण रुजगार दी स्थिती पाई जन्द ऊसर वाद 4 पॉसन देह आपका क HARत मंग दी स्थिती वेचे की हमद ने और जड़ी आमदन है और जणर सõ खाजव है ऑद नियुत पादन है ठीक है ऐस सारा यह जड़े इंकाट मंग दी सथिती कि वेच्प आन जया सकददा आपका जानने क्योंकि वारबर ही सन्दा हम बढ तो ये जरे चार पॉइंट डिफरेंस दे बहुत ही इंपॉइंट पॉइंट ने तो ये आपां कोई ना डिसकस कीते हैं तूसी ये नमने चंगी तना याद कर लेना एक एक काफी इंपॉइंट कुरे लेसन दे विच्छ काट मांग ते वद मांग दा एकी चितरही व्याख्या ते एक नज अन्तर है एक कोश्चन बहुत इंपोर्टन्ट ऐ होन अपां गाल करते हैं फेटा चक्री उतार चडह ही फीर एक इंपोर्टन्ट कोश्चन भाण चक्री उतार चल्डा पईदा हुं देया उना बारे तुसी की जान देऊ बहुत इंपोर्टन बैसे भी आनले समेचे भी तोड़ेश्ते बहुत इंपोर्टन चीजे नुद समाई ना की चक्री उतार चल्डा की हुं देने जेवे की बिटा आपा काट मांग दे वाद मांग दी तेरी तारना उनु बहत ही चंगी तरह आपा समझ चुके हैं उदे चापा काट मांग वाद मांग उदे प्रभावां बारे वाद मांग दे काट मांग दे प्रभाव सारा मतला वाग चेप्टर कर लिया ाप啊 ये देखिये कि अधर् depress स्थिती की है, सब तो बदि ये स्थिती की हुंदी करद वußता देवेच आपा पड़िये कि अधर्स स्थिती ू स्थिती हुंदी है जथे कोल मांग कोल पूर्ती आपसच बराब्बर हुंदे है ये पूरण जड़ी रुजगार दी स्थिती दे वेच ता ओ एक अधर्ष स्थिती मननी जन दी है मतलब ओ स्थिती दे वेच किसे कि समझे कोई जड़ी या बेरुजगारी नहीं दी पर ए जड़ी ए जड़ी है सारी हैं गल्लाँ असल जी मन्दे वेच ये इसतरा नहीं था असल जी मन्दे वेच्छ मांग कट दी विया वद दी विया ता एस मांग कटन या वदन करके हिजड़ा है वो अर्ध वस्ता दे वेच्छ चक्री उतारचड़ा प्यादा हूं देने तो यह बहुत ही मतलब बड़ी सिंपल तो नुसा में लगी है कि चक्री उतार चड़ा की केड़े उतार चड़ा ने चक्री उतार चड़ा तुझी कहना है कि मांगे दे कटन या वदन करके एक अर्ध वस्ता देविच यह पैदा हुंदे ने अपां समय दें कि चक्री उतार चड़ा असल चड़ा है जिमें आपां असल चड़ा आम तौरते अपां गाले कर दें अभी बजार चबड़ी मंदी है या बजार चबड़ी तेजी है वो जड़ी तेजी तेजी ते मंदी है ना वही जड़े आर्थिक उतार चड़ा है उतार मन्दी ते छड़न stating वह मतलब सभी उतार मतरं उतरे मंधी होगी तर उननुब के नाम दत्ता के चकरी उतार मंदी ते तेजी तहीं और आपट आये देखे जेकर अर्थ वस्तादें बेच्छ ओंधी तन vallahi theosas 2020 आजंदिये ठीक है, और कीमता का डंगे न मंदी आगी ना, ये स्तरा हैं जेकर तेज़ी दी स्थेती है, मतलब वद मांगा, ता कीमता मी वद नहीं है, तो तेज़ी दी स्थेती है आगी, होन अर्ध वस्ता देच्च ए आपा देखना हैं, जेड़ा बेटा ए उतार चड़ाया ना, ए उपर थले जान दारंदा है, कि ते मंदी तेजी, मंदी तेजी, मंदी तेजी, ए चल दारंदा, जेकर मानलो कि अर्ध वस्ता देच्च काट मांगया, मतलब मंदी आगी है, तो जेकर मंदी आगी है, ते होली, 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 ए जड़ी अर्ध वस्ता च ऑटमाटिकली जड़ी मंदी है, होली, होली, च सुदार हन दा, ते होली, होली, रिकवरी होने शुरू हो जन्द तो एस तरह ए जड़ा में पार चक्कर है अर्द वस्ता दे विच्च चलदा ही रंदा है तो एसी बिटा चक्री उतार चड़ा बरे तौनों मैं जान कर दिती है तो अपना लेसन जड़ाया वो समापत हो चुका तो आपा इक वरी देखिए कि आपा जड़ा लेसन काट मंग आते वाद मंग दी समस्या वरे डिसकस कीता है उदेच आपा केडियां केडियां जडियां गल्ला मेटा डिसकस कीती है उदेच सब तो पहला ते आपा कीता काट मंग तो पीपा काट मंग की है फेर आपा किता काट मांग दे कारण फेर आपा किता काट मांग दे प्रबाव उस्तो बाद वाद मांग तो कीपाव है वाद मांग दे किड़े कड़े कारण है बदेरे मांग दे प्रबाव फेर आपा किती गल अव सफीति कंट्राल दी ते सफीतिक अंत्रा आगे उस्तो बाद आपा गालकितिक काट मांग ते वाद मांग दोना छे की अंतर है ते उस्तो बाद फिर लास्ते आपा गालकितिसी चक्री उतार चड़ा हूँ तो इस सारा ही जड़ा लेसना हूँ होना समापत हूँ चुका है जड़ा अगले लेसन देच आपाएं गालकरांगे कि काट मांग अते वाद मांग दी समस्या नूँ आपा केवें हाल करन दे केड़े केड़े उपा आने तो प्यारे दे आर्थियो मैंनों पूरी उमीद है कि तुसी जड़ा आज दा जड़ा टॉपिक आपा गीता है काट मांग अते वाद मांग दी समस्या इता नूँ चंगी तरह समझ लग्या हूँ वेगा ते फेर आपा केसे अगली वीडियो देवेच अर्थ शास्तर दा को नमा जड़ा टॉपिक लेसन लेके आमांगे ते बहुत ही ते अननाल सुनल मस्ते ते सम्झन मस्ते कोड़ा बहुत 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 तनवाद थेंक यू सो मच बेटा